हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स आज का अपना टॉपिक होने वाला है image artifacts in CT. CT के अंदर कुछ अपने आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलेंगे, उन सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिएगा ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अभी आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे को डायरेक्ट Instagram पे पूछ सकते हैं या फिर डायरेक्ट कमेंट कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ सबसे फर्स्ट पॉइंट ये कह रहा है कि artifacts artifacts are defined as anything appear on image that is not present in object scanned. मतलब जिस टाइम आपने ऑब्जेक्ट को स्कैन किया था उस टाइम कुछ ऐसी चीज़ें जो उस टाइम नहीं थी और वो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड हो रही है, उसको बोलते हैं आप आर्टिफैक्ट्स। और जो आर्टिफैक्ट्स क्या करते हैं, अपनी इमेज की क्वालिटी को बिल्कुल ही ख़राब कर देते हैं। Then कह रहा है ये कि रिकॉग्नाइजिंग वेरी अंडरस्टैंडिंग में कर हाउ, अपने को सबसे पहले ये कौन से टाइप का आर्टिफैक्ट है उसको अपने को रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, जानना पड़ेगा और वो किस तरह जनरेट हुआ है। अगर ये चीज़ अपने को पता चल गई तो आप इस चीज़ से क्या है जो भी है उसका प्रिवेंशन कर सकते हैं या फिर उस आर्टिफैक्ट को कम कर सकते हैं। अगर आपने आर्टिफैक्ट को कम कर दिया या प्रिवेंट कर दिया तो वो अपना किस कैटेगरी के अंदर आएगा, क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल के अंदर आएगा, क्यूसी के अंदर इसको आप इंक्लूड करेंगे। ठीक है, अगर अपने को प्रॉपर नॉलेज है, अपने को पता चल गया ये आर्टिफैक्ट किस कारण से हुआ है, then अपना बोल सकते हो आप क्वालिटी कंट्रोल्स के अंदर अपने को नॉलेज है या फिर अपने सिस्टम की क्वालिटी क्यूसी आप कर रहे हैं, क्यू ए क्यूसी कर रहे हैं। Then कह रहा है यहाँ कुछ ऐसे आर्टिफैक्ट्स हैं उनके बारे में आप बात करेंगे। तो सबसे फर्स्ट आर्टिफैक्ट की आप बात करते हैं beam hardening artifact. It occurs when an X-ray beam comprised of polychromatic energies pass through object, resulting in selective attenuation of lower energy, lower photon are preferred absorbs, creating a harder beam. ये कह रहा है कि अपने को ये चीज़ तो पता है, अपनी एक्सरे बीम है वो पॉलीक्रोम पॉलीक्रोमेटिक एनर्जी है, मतलब इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी है, कहीं आपको हाई इंटेंसिटी मिलेगी, कहीं आपको लो इंटेंसिटी देखने को मिलेगी। तो इसी जो लो इंटेंसिटी वाली है ये क्या होगी, बॉडी के अंदर अब्जॉर्ब हो जाएगी। तो कुछ ऐसे रीजन्स होंगे जिनमें ये ज़्यादा एब्जॉर्ब हो जाएगी और वहाँ अपना इमेज या तो डार्क दिखेगी या फिर ज़्यादा आपको ब्राइट दिखेगी, तो वहाँ आर्ट एक स्ट्रिक्ट आर्टिफैक्ट बन जाएगा। तो वहाँ उस चीज़ को बोलते हैं बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट। सिंपली बोल सकते हो जो लोअर एनर्जी फोटोन्स है पॉलीक्रोमेटिक बीम के, वो एनर्जी को एक जगह वो अब्जॉर्ब हो जाते हैं या एटेन्यूएट हो जाते हैं किसी भी रीजन के अंदर, तो वो क्या करते हैं, बीम को हार्ड कर देते हैं और उसी चीज़ को बोलते हैं बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट। Then कह रहे हैं कि बीम हार्डनिंग है मेनली अपने को डेंस ऑब्जेक्ट्स के अंदर देखने को मिलेगी। Then कह रहे हैं कि अपना सीटी सिस्टम है, सीटी सिस्टम के अंदर तीन ऐसे फीचर्स हैं जिनसे आप इस बीम हार्डनिंग को क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट है फिल्ट्रेशन।
फिल्ट्रेशन हो गया। देन उसके बाद है कैलिब्रेशन। कैलिब्रेशन के बाद बीम हार्डनिंग सॉफ्टवेयर। सबसे पहले फिल्ट्रेशन की जाएगी। फिल्ट्रेशन से बेनिफिट अपने को ये देखने को मिलेगा, जो सॉफ्ट सॉफ्ट रेज होगी, सॉफ्ट एक्सरेज होगी, जो पेशेंट को एक्स्ट्रा डोज देने वाली थी वो पेशेंट तक नहीं पहुंचेगी, रास्ते में उसको आप कम कर देंगे, एल्यूमिनियम स्ट्रिप्स का यूज़ करेंगे इस केस में। देन कैलिब्रेशन, कैलिब्रेशन से भी अपना आर्टिफैक्ट है प्रॉपर अपने को जो भी क्यूसी करेंगे उस टाइम कैलिब्रेट करेंगे मशीन को तो प्रॉपर इमेजिंग देखने को मिलेगी। उस टाइम भी अपने बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट का ऐसा कोई सीन नहीं होगा। और साथ साथ में अपने को कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर देखने को मिलेंगे जिनसे ये ब्राइटनेस और डार्कनेस जो आ रही है, जो भी शेडिंग हो रही है, उसको आप थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं। देन सेकेंड आर्टिफैक्ट है वो है अपना पार्शियल वॉल्यूम आर्टिफैक्ट। ये उस टाइम अकर होगा, it occurs when tissue of different absorption are in composition same CT voxel producing beam attenuation. जिस टाइम अपनी बीम एटेन्यूएशन हो रही होगी और एक पिक्सल है उस पर एक टिश्यू है, उसमें मान के चलो ज़्यादा उसने एनर्जी को ले लिया, बोल सकते हो ना, कोई भी टिश्यू ने ज़्यादा एनर्जी को अब्जॉर्ब कर लिया तो वो इमेज क्या होगी आपको, या तो डायरेक्ट डायरेक्ट ज़्यादा आपको डार्क दिखेगी या फिर ब्राइट दिखेगी, उस इमेजिंग के अंदर आपको लाइनिंग सी देखने को मिलेगी, तो उसको बोलेंगे पार्शियल वॉल्यूम आर्टिफैक्ट। और ये जो है, और इसके अंदर आपको बोल सकते हो एक शेडिंग भी देखने को मिलेगी, ये शेडिंग आर्टिफैक्ट भी बोल सकते हैं। इसके अंदर आपको अलग अलग शेड्स देखने को मिल जाएगी, जहाँ भी ये पार्शियल वॉल्यूम और हो रहा है, जहाँ भी ये अपने को प्रॉपर इमेज देखेंगे उसके अंदर ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको पार्शियल वॉल्यूम को कम करना है या फिर इसको ख़त्म करना है इस आर्टिफैक्ट को, तो आप सबसे बेस्ट है अपने को थिन से थिन स्लाइसेस का यूज़ करेंगे। देन आर नेक्स्ट आ रहा है अलाइजिंग आर्टिफैक्ट। इसको अपन अलाइजिंग आर्टिफैक्ट को एक और नाम से बोलेंगे अंडर सैम्पलिंग। अंडर सैम्पलिंग कैसे, सबसे सिंपल सी बात है, जो अपना ये एक एक्यूरेसी का एरर है या फिर बोल सकते हो एक सिस्टमेटिक एरर है। जिस टाइम आप एनालॉग से डिजिटल कन्वर्ट करें हैं इमेजेस को या फिर जो भी डाटा है, डाटा डिजिटल डिजिटाइजेशन हो रहा है ना, उस केस में ये अपने को ये एलाइजिंग आर्टिफैक्ट देखने को मिलेगा। इमेज डिजिटाइजेशन के तीन बेसिक स्टेप्स है। सबसे पहला स्कैनिंग, फिर sampling and then quantization. Scanning के अंदर उसको आप स्कैन किया जाएगा पेशेंट को, देन सैम्पलिंग के अंदर डाटा आप कलेक्ट करें और डिजिटलाइजेशन के अंदर आप एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट कर रहे हैं। और इन्हीं केसेस के अंदर कई बार क्या होता है, अपने कुछ ऐसा डाटा आपको कर नहीं सकते, अपने जो फोटो फोटो डायोड मीटर्स अपने को देखने को मिलेंगे, फोटो मल्टीप्लायर्स है, वो क्या करेंगे, लाइट वगैरह को मेज़र करेंगे, तो उस टाइम कुछ ऐसे दिक्कत आएगी कि आप उसको प्रॉपर मेजर नहीं कर पाएंगे और वहाँ फिर ये एलाइजिंग आर्टिफैक्ट या फिर अंडर सैम्पलिंग देखने को मिलेगी। देन अपना जो नेक्स्ट आर्टिफैक्ट है ना वो है जरा edge gradient effect. It results in streak और ये शेडोइंग इसी आर्टिफैक्ट के एज ग्रेडियंट आर्टिफैक्ट या फिर बोल सकते हो एज ग्रेडियंट इफेक्ट है, इसी के अंदर भी आपको क्या देखने को मिलेगी, शेडिंग या फिर स्टिक आर्टिफैक्ट देखने को मिलेंगी। जैसे सिंपली बोल सकते हो कोई अब्डोमन का रीजन है और अब्डोमन रीजन में पेशेंट को बेरियम भी दिया गया है और एयर भी उस पेशेंट के, तो फिर उस केस के अंदर वहाँ ना आपको देखने को मिलेगी एक डेंस सी इमेज, एक अजीब सी इमेज या फिर बोल सकते हो एक स्कार्स टाइप कुछ ऐसे इमेजिंग में देखने को मिलेंगे। तो उस टाइम फिर ये अपना एज ग्रेडियंट होगा, मतलब वहाँ ग्रेडियंट की शेडिंग प्रॉपर नहीं हो पा रही है, तो उस कारण ये क्या हो रहा है, अपना एज ग्रेडियंट इफेक्ट देखने को मिलेगा। सिंपली ये बात करा, ये देखिए arising from irregular shape that pronounce different density from structure.
ये रहा, ये जिस टाइम अगर होगा जब डिफरेंस डेंसिटी अलग अलग शेप्स के ऑब्जेक्ट अपने को देखने को मिलेंगे ना, अलग अलग प्रोनाउंस होंगे, इमेजिंग होगी उनकी, तो उस केस में अपने को एज ग्रेडियंट देखने को मिलेगा। और ये बहुत ही कम केसेस आप इसको करेक्ट करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप थिन स्लाइसेस का यूज़ करेंगे तो इसको अपन नेगलेक्ट जरूर कर देंगे, लेकिन इसको रिमूव करना बहुत ही इम्पॉसिबल है। देन अपना जो नेक्स्ट है वो है motion artifact. Motion artifact simply पता होगा, ये आपको एक शेडिंग की तरह अपीयर होगा या फिर सिंपली बोल सकते हो शेडिंग, गोस्टिंग या फिर ब्लरिंग आपको इमेज में देखने को मिलेगी, सिंपल सी बात करें तो इसके अंदर। और ये उस टाइम ये उस टाइम अपने को जनरेट हुआ देखने को मिलेगा। एक मिनट मार्क कर लेते हैं, ये देखिए ये उस टाइम होगा जिस टाइम पेशेंट हिल रहा होगा। किस तरह वो, जैसे हो सकता है आप उसने पेशेंट टेबल पे लेटा रहा है, वो पेशेंट हिल गया, या फिर उसकी रेस्पिरेशन वगैरह के कारण ये आर्टिफैक्ट्स आ रहे हैं चेस्ट वाले रीजन्स के अंदर, ये आर्टिफैक्ट होंगे मोशन आर्टिफैक्ट। और आज के टाइम में अपन मोशन आर्टिफैक्ट्स को ना ओवरकम भी कर देते हैं, ऐसे अपने को सिस्टम्स आ चुके हैं। लेकिन जो वॉल्यूंटरी मोशन है ना उसको अपन कम से कम करेंगे, पेशेंट के लिए टाइम को इंक्रीज कर देंगे, केवीपी वगैरह ज़्यादा कर देंगे, तो ये अपना जो भी एक्सपोजर फैक्टर उसको एडजस्ट कर देंगे, केवीपी ज़्यादा से यही मतलब है, ठीक है। या फिर हो सकता है पेशेंट को प्रॉपर अपन समझा के बोलेंगे कि आपको इस तरह सांस रोकना है, अगर पेशेंट अपने साथ एग्री करेगा तो ठीक है, अगर एग्री नहीं करेगा तो फिर कई बार ऐसी कंडीशंस होती है पेशेंट एग्री नहीं कर पाता, मेनली तो पेशेंट को करना ही पड़ेगा, जो आप बताएंगे वही करेगा, लेकिन वो नहीं कर पाता और फिर उस टाइम अपने को ये आर्टिफैक्ट देखने को मिलेगा, पेशेंट हिल रहा है या फिर अनकॉन्शियस है वो हिल जाएगा, तो उस केस के अंदर ये चीज़ अपने देखने को मिलेगी। कई बार अनकॉन्शियसनेस में भी पेशेंट हिल जाता है, अपने को पता भी नहीं चलता, लेकिन जिस टाइम इमेजिंग होगी ना सारा उसके अंदर फिर गोस्टिंग देखने को मिलेगी। देन ये कह रहा है कि आप इस अगर मोशन आर्टिफैक्ट को कम करना है तो आप स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे पेशेंट को, स्ट्रैप्स या फिर वेस्ट जो भी अपने एरिया अपने डिपार्टमेंट के अंदर सीटी मशीन के अंदर आपको स्टेप्स वगैरह देखने को मिलेंगे, इन्हीं स्टेप्स का आप यूज़ करके पेशेंट को आप फिक्स कर देंगे ताकि पेशेंट ज़्यादा हिले डुले ना। देन आ रहा है metallic artifact. Metallic objects, metallic artifact simply इस टाइम देखा जब अपना scan field of view S F O V है उसके अंदर कोई भी मेटल्स आ जाएगा और वहाँ एक क्या हो जाएगा स्ट्रीक स्ट्रीक आर्टिफैक्ट देखने को मिलेगा, वहाँ आपको लाइनिंग या फिर ऐसे डिजीनेस वगैरह देखने को मिलेगी, थोड़ी सी जैसे कैनोपी टाइप जैसे ये सन रेज होते हैं ना उस टाइप से आपको देखने को मिलेगी वो, क्योंकि रेडिएशन वो ऑब्जर्व कर देगा और फिर वो ये होगा because created because density of metal beyond. और, और ये उस मेटल आर्टिफैक्ट क्योंकि क्रिएट हो, क्योंकि अपनी जो एच यू यूनिट है, हाउंसफील्ड यूनिट्स है जो बोल सकते हो बोन्स की थाउजेंड है, लेकिन मेटल की इससे ज़्यादा होगी। लेकिन आज के टाइम में कुछ ऐसी मशीन आ रखी है जो चार हज़ार जो हाउंसफील्ड यूनिट तक ये कैप्चर कर लेती है, जो उस टाइम मेटल आर्टिफैक्ट को भी कम किया जा सकता है। लेकिन मेनली अगर बात करें तो बेसिकली तो ये थाउजेंड से ज़्यादा था, तो ज़्यादा था तो मेटल क्या करेगा वहाँ उसको प्रॉपर हाउंसफील्ड यूनिट प्रोवाइड नहीं की जाएगी और वो फिर आप एक स्ट्रीक प्रोड्यूस कर देगा वहाँ। अगर अपने को रिमूव करना है इस आर्टिफैक्ट को, मेटेलिक आर्टिफैक्ट को रिमूव करना है, तो सबसे पहले पेशेंट को चेक करना होगा कि उसके पास कोई मेटल्स नहीं है। अगर उसको इम्प्लांटेशन है तो वहाँ पर फैक्टर्स को एडजस्ट करके ये चीज़ अपन स्कैन फील्ड ऑफ व्यू को अपन परफेक्ट कर सकते हैं।
देन अपना जो नेक्स्ट आर्टिफैक्ट आ रहा है वो है आउट ऑफ फील्ड आर्टिफैक्ट। ये आर्टिफैक्ट उस टाइम होगा जिस टाइम अपनी अनाटमी एक्सटेंड हो जाएगी, स्मॉल जो भी scan field of view SOV से ज़्यादा निकल जाएगी। और अगर अपनी अनाटमी ज़्यादा जा रही है तो वहाँ क्या होगी, एनर्जी एटेन्यूट हो रही है, एनर्जी एटेन्यूट हो जाएगी, रेडिएशन एटेन्यूट हो रही है क्योंकि जो भी एक्स्ट्रा फील्ड अपने को इमेज में आएगा, और वहाँ क्या होगी, अपने को बीम हार्डनिंग भी देखने को मिलेगी। और ये उस टाइम आप आउट ऑफ फील्ड आर्टिफैक्ट को अवॉइड कर सकते हैं अगर सिंपली पेशेंट जितना पेशेंट को स्कैन होना है उसे थोड़ा सा एरिया पर ज़्यादा ले लें, अपना scan of field of scan field of view है वो पेशेंट के साइज से थोड़ा सा आप ज़्यादा ले लेंगे तो अपना को आउट ऑफ फील्ड का जो भी प्रॉब्लम होगी वो देखने को नहीं मिलेगी। Then ring artifact. Ring artifact आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा, जैसे ये सिंगल रिंग होगी अपने इमेज में, या फिर इसी रिंग के ऊपर ऐसे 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 मतलब एक अजीब सी बोल सकते हैं सर्कल सर्कल से उसमें देखने को मिलेंगे। और ये ये उस टाइम ही आपको ऑब्जर्व होगा जिस टाइम या तो आपका स्कैनर या डिटेक्टर में कुछ फॉल्ट आ रहा है या फिर अपना कैलिब्रेशन प्रॉपर नहीं हो पा रही है, तो उस टाइम फिर आपको ये रिंग आर्टिफैक्ट मेनली देखने को मिलेगा। देन अगर बात करें जो अपनी मोस्टली मशीन्स है उनको अपन रिकैलिब्रेट कैलिब्रेशन पे लगा देंगे ना तो अपना ये रिंग आर्टिफैक्ट खत्म हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें ये नहीं खत्म हो रहा है तो अपने को जो भी अपने सर्विस इंजीनियर है उनको आपको रिपोर्ट करनी पड़ेगी, वो आएगा और फिर उस मशीन को रिपेयर करेगा, जो भी फॉल्ट होगा उसको ठीक करेगा। तो गाइज आज की वीडियो में कुछ ऐसे ये सात आठ अपने आर्टिफैक्ट थे जो बेसिकली आर्टिफैक्ट अपने सिटी के अंदर यूज़ कर, करते हैं और इनको इन डिटेल में भी पढ़ेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसकी भी आप वीडियो जरूर लेके आएंगे। तो आज की वीडियो में इतना guys, okay thank you friends, have a nice day.